मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई घर को नया और फ्रेश लुक देने के लिए लोग अकसर पिंट करवाते हैं कुछ लोग तो घर को नया दिखाने के लिए सजावट का सामान भी ले आते हैं लेकिन कुछ सिंपल डेकॉरेटिव तरीके से भी आप अपने घर को नया और फ्रेश लुक दे सकते हैं बस आपको करना होगा थोड़ा सा फेर बदल और उसके बाद आप देखिए आपका घर स्टाइलिश होने के साथ साथ कूल फ्रेश और बिल्कुल नया सा लगने लगेगा और किन तरीकों से? इस सारे तरीके हम आपको बताएंगे जो कि आपके घर को फ्रेश और नया दिखाने में आपकी मदद करेंगे बात करेंगे सबसे पहले कुछन कवर की बदलते मौसम के साथ आप कुशन कवर को बदल कर लेटिस्ट कलर कॉम्बनेशन से भी घर को डेकोरेट कर सकती हैं इससे आपके घर की शोभा भी बढ़ेगी और घर नया भी लगेगा बात करेंगे अब हैंड पेंटिट या हैंड मेड चीजों की घर को नय तरीके से सजाने के लिए आप हैंड पेंटिट चीजों का इस्तिमाल कर सकती हैं आप चाहें तो अपने घर में हैंड पेंटिट चीजों बना कर घर को डेकोरेट कर सकती हैं इससे आपकी घर को सिंपल और अट्रक्टिब लुक मिलेगा बात करेंगे फूलों से सजावट की अगर आप घर को नए होने के साथ साथ फ्रश भी बनाना चाहती हैं तो आप अपने घर की सजावट में फूलों का इस्तमाल जरूर करें अपने वास में ताजा या फिर प्लास्टिक के नए फूल लगाकर इसी डेकॉरेशन का खास हिसा बना सकती है बात करेंगे अब कर्टन या वैनीशिल ब्लाइंट की गर्मियों में घर को कूल और नया लुक देने के लिए आप चटाई नुमा कर्टन या पैनीशिल ब्लाइंट का इस्तमाल कर सकती हैं ये घर में कर्टन के लिए सबसे अच्छा आप्शन है इसका इस्तमाल करके आप देखेंगे कि आपका घर फ्रेश और बिल्कुल नया सा दिखने लगेगा बात करेंगे अब फ्रेश कलर्स की गर्मियों में घर को कूल और नया लुक देने के लिए घर में लाइश शेट्स जैसे पीच, यलो, ब्लू कलर के फ्लावरी प्रिंट वाले कर्टन्स लगाएं आप चाहें तो इन कलर का पेंट करवा कर भी घर को बिल्कुल नया लुक दे सकती हैं तो फिर अगर आप भी अपने घर का पुराना लुक देख देखकर बोर हो चुके हैं तो आज से ही जुट जाएए अपने घर को एक नया और फ्रेश सा लुक देने के लिए उमीद करते हैं बताए कि ये खास जानकारी आपको बहुत बसंदाए होगी बहुत जल्द मिलेंगे कुछ और खास जानकारियों के साथ फलाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में पसितना हैं